अमता बनरजी के गड़ में उन्हें चुनाती देने के लिए पिये मोदी आज पश्चिम बंगाल पहुंचे और पिये मोदी की आज पहली सभा ठाकुर गंच में उन्हें सुनने के लिए वहां पर भारी भीड भी उम्री लेकिन भगदर के आशंका की वजह से मोदी को अपना भाशन सिर्फ 14 मिनट में ही खत्म करना पड़ा चुनाव से पहले पिये मोदी ममता को चुनावती देने पश्चिम बंगाल पहुंचे हैं पश्चिम बंगाल में बीजेपी की सीटे बढ़ाने के लिए पिये मोदी कई रैलियों को संबोधित करेंगे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने पश्चिम बंगाल का उत्तरी 24 परगना के ठाकुर नगर से अपने चुनाव अभियान का श्रुई गनेश किया। प्येम मोदी की रैली में भारी भीण देखने को मिली लेकिन भगदर होने की आशंगा की वज़े से प्येम ने अपना भाशन 14 मिनट में ही खत्म कर दिया। इसके डर के कारण लोग संत्र का बचाव के नाटक करने वाले लोग निर्दोस लोगों के हच्चा करने पर तुले हुए। देज भर के जिन भी किसानों के पाथ 5 एकर तक भूमी है उनको हर वर्ष केंदर की सरकार छे हजार रुपिय तक की सहायता कि मोजी बैंकों में खाते खलवाने पर इतना जोर क्यों दे रहा था। यहां जो सरकार है वो विकास की परियाव जनाओं को ले करके रती भर भी कंभीर नहीं है। सिती यह है कि पस्चिम मंगाल में इनफास स्टर से जुड़े लगबग 90 हजार करोड रुपिय के करीब करीब दो डर्जन बड़े प्रोजेक्ट पर काम या तो शुरू ही नहीं हो पा रहा है और अगर कुछ शुरू हुआ है तो बिलकुल मरी हुई गती से काम हो रहा है। साथियों हमारे देश में कई बार किसानों के साथ कर्ज माफी की राजनीची करके किसानों की आँख में तुल जोंकने के दिरलज प्रयास हुए है। आपने देखा होगा कि अभी कुछ राज्यों में कर्ज माफी के नाम पर किसानों से वोट मांगे गए। परणाम क्या हुआ ऐसे किसानों की कर्ज माफी हो रही है जिसने कभी कर्ज लिया ही नहीं।